छत्तीसगढ़ में समय समय पर यह बात उठती रहती है कि राज्य में विधान परिषद होना चाहिए। इस बात को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही दलों के वे नेता कहीं ज़्यादा उत्सुक रहते हैं जो अपने दल की सेवा करने के बावजूद सत्ता से वंचित बने रहते हैं। वरिष्ठ राजनेता ऐसे वंचित नेताओं को भरोसा दिलाते रहते हैं कि विधान परिषद बनेगी और कम से कम 40 नेताओं को सत्ता का सुख मिलेगा। इस सिलसिले में दिलचस्प बात यह है कि छत्तीसगढ़ का गठन होने पर प्रदेश के पहले सीएम श्री अजीत जोगी ने इस बात पर बड़ा जोर दिया था कि राज्य में विधान परिषद होना चाहिए। जो राजनेता विधानसभा, लोकसभा या राज्यसभा नहीं जा सके हैं, उन्हें राज्य की विधान परिषद का सृजन कर उसमें एडजस्ट किया जाएगा। जोगी जी की इस बात को लेकर कांग्रेस ही नहीं, विरोधी पक्ष के नेता भी काफ़ी उत्साहित हो गए थे। बाद में यह बात हवा हवाई हो गई। मध्य प्रदेश का मामला बहुत अनोखा है। सन 1956 में मध्य प्रदेश का गठन हुआ और उन्नीस में संसद ने एक कानून के द्वारा मध्य प्रदेश में विधान परिषद सृजित करने का प्रावधान किया। किंतु कानून में प्रावधान किया गया था कि विधान परिषद उस दिन से अस्तित्व में आएगी जिस दिन से उसे अस्तित्व में आने के लिए राष्ट्रपति के द्वारा तिथि निर्धारित की जाए, और राष्ट्रपति ने अभी तक यह तिथि निर्धारित नहीं की है। अगर मध्य प्रदेश में विधान परिषद का सृजन हो गया होता तो शायद राज्य विभाजन की परंपरा के अनुसार छत्तीसगढ़ में भी विधान परिषद का गठन संभव हो गया होता। इस संदर्भ में यह भी ध्यान रखने की बात है कि मध्य प्रदेश में कई बार मुख्यमंत्रियों ने अपने साथियों को आश्वासन दिया था कि राज्य में विधान परिषद का सृजन करने के लिए राष्ट्रपति से अधिसूचना जारी कराई जाएगी। राष्ट्रपति द्वारा अधिसूचना तो तभी जारी होती जब केंद्र सरकार ऐसा कोई प्रस्ताव करती। केंद्र में कांग्रेस और विपक्षी दल की सरकारें आती जाती रही, किंतु राष्ट्रपति ने मध्य प्रदेश में विधान परिषद के सृजन की तारीख की अधिसूचना जारी नहीं की। दिलचस्प बात यह है कि अगर मध्य प्रदेश में विधान परिषद गठित हो गई होती तो छत्तीसगढ़ का दावा कहीं ज़्यादा मजबूत होता, जैसे आन्ध्र प्रदेश और तेलंगाना के मामले में हुआ है। यह गौर करने की बात है कि जिस तरह केंद्र में संसद के दो सदन, ऊपरी सदन राज्यसभा और निचला सदन लोकसभा है, उसी तरह कुछ राज्यों में विधानमंडल के दो सदन, ऊपरी सदन विधान परिषद और निचला सदन विधानसभा है। विधानसभा के सदस्यों का निर्वाचन आम मतदाता करते हैं, किंतु विधान परिषद के सदस्यों को नगर पालिकाओं, पंचायतों और विधानसभा के सदस्यों, स्नातक शिक्षा प्राप्त लोग और शिक्षण संस्थाओं में कार्यरत शिक्षक चुनते हैं। विधान परिषद की सदस्य संख्या विधानसभा की एक तिहाई होती है, लेकिन इसमें न्यूनतम 40 सदस्य होते हैं।
संविधान के अनुच्छेद 169 या एक सौ उनहत्तर में यह प्रावधान है कि संसद एक कानून बनाकर जिस राज्य में विधान परिषद नहीं है, वहाँ विधान परिषद का सृजन कर सकती है। इस सृजन के लिए संबंधित राज्य को एक संकल्प पारित कर संसद को भेजना पड़ता है। और इसके उलट यदि किसी राज्य में विधान परिषद है तो उसे समाप्त करने के लिए भी ऐसा संकल्प करना होता है। इस समय केवल Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, तेलंगाना, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटक में विधान परिषदें अस्तित्व में हैं।